हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्नेक बाइट मतलब कि सांप के काटने के बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे सांप के काटने के बाद हमको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि सभी सांप जहरीले मतलब कि पॉइजनस नहीं होते हैं। कुछ सांप जहरीले होते हैं और कुछ सांप जहरीले नहीं होते हैं, तो इसको हम आसानी से पहचान सकते हैं। तो सांप के पॉइजनस और नॉन पॉइजनस को फैंग मार्क्स से पहचाना जा सकता है। अगर देखिए फैंग मार्क्स दो डॉट की तरह दिखाई पड़े तो इसका मतलब इसको जहरीले सांप ने काटा है। अगर देखिए फैंग मार्क्स कुछ इस टाइप से दिखाई पड़े तो इसका मतलब इसको नॉन पॉइजनस सांप ने काटा है। मतलब पहले केस में जहरीले सांप ने काटा है और दूसरे केस में जहरीले सांप ने नहीं काटा है। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं कि पेशेंट को पॉइजनस सांप ने काटा है या नॉन पॉइजनस मतलब कि बिना जहर वाले सांप ने काटा है। देखिए जनरली दो टाइप के स्नेक पाए जाते हैं, पहला न्यूरोटॉक्सिक स्नेक और दूसरा हीमोटॉक्सिक स्नेक। तो ऐसे सांप जिनका जहर न्यूरोटॉक्सिक होता है उसको हम न्यूरोटॉक्सिक स्नेक बोलते हैं, जबकि ऐसे सांप जिनका जहर हीमोटॉक्सिक होता है वे सांप हीमोटॉक्सिक स्नेक कहलाते हैं। तो न्यूरोटॉक्सिक स्नेक, तो ये सांप अपने जहर से न्यूरॉन पर अटैक करते हैं। अब जैसे ही देखिए न्यूरॉन पर अटैक हो जाता है तो बॉडी में सीवियर पेन मतलब कि बहुत तेजी का दर्द होता है और बॉडी पैरालिसिस हो जाती है, मतलब कि बॉडी लकवा मार जाती है। इसके साथ साथ पिटोसिस और डिप्लोपिया, पिटोसिस मतलब कि एक आंख देखिए इस टाइप से भेंगी हो जाती है और डिप्लोपिया, डिप्लोपिया मतलब कि डबल विजन। तो यहाँ पर पेशेंट को एक का दो दिखाई पड़ता है। न्यूरोटॉक्सिक स्नेक के काटने के बाद ये सिम्टम्स पेशेंट में दिखाई पड़ते हैं, severe pain, body paralysis, ptosis और डिप्लोपिया। जबकि हीमोटॉक्सिक स्नेक, ये स्नेक हमारे ब्लड की आरबीसी को रप्चर कर देता है, इसी कारण इसको हीमोटॉक्सिक स्नेक बोलते हैं। अगर देखिए हीमोटॉक्सिक स्नेक ने काटा है तो यहाँ पर ब्लीडिंग और हीमोरेज देखने को मिलता है। तो हीमोटॉक्सिक स्नेक की क्या पहचान होती है? जहाँ पर हीमोटॉक्सिक स्नेक ने काटा है वहाँ से देखिए खून निकलना शुरू हो जाता है, तो ये पहचान होती है हीमोटॉक्सिक स्नेक की। इसके अलावा कंजक्टिवल हेमरेज मतलब कि कंजक्टिवा में इस टाइप से हेमरेज देखने को मिलता है। तो न्यूरोटॉक्सिक स्नेक और हीमोटॉक्सिक स्नेक के बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस किया।
अब देखिए सांप काटने पर हमें क्या करना चाहिए। तो देखिए जिस जगह सांप ने काटा है उस जगह को साफ पानी से धो लेना चाहिए। इसके बाद हाथ या पैर में जहां पर काटा हो उस जगह को हिलाना नहीं है। अगर पैर में कहीं पर काटा है तो यहाँ पर देखिए रॉड या कोई लकड़ी बांध देनी चाहिए जिससे पांव हिले डुले नहीं। और इसी के साथ साथ यहाँ पर बंद मतलब के बैंडेज बांध देना चाहिए और बैंडेज देखिए इस टाइप से बांधना होता है। ये बैंडेज मतलब के बंद टाइट ना हो जिससे कि आर्टरी और वेनस सप्लाई बंद ना हो जाए। हमें सिर्फ सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स ब्लॉक करना होता है, ना कि आर्टरी और वेनस सप्लाई। अगर देखिए आर्टरी और वेनस सप्लाई बंद कर दी तो वहाँ पर देखिए सूजन आ सकती है। अगर देखिए सांप ने यहाँ पर काटा है तो यहाँ पर हमें सिंगल बंद टाइटली नहीं बांधना है। ये टाइट बंद क्यों नहीं बांधना है? इस टाइट बंद को जैसे ही हम खोलते हैं वैसे ही ब्लड और पॉइजन तेजी से ब्लड सर्कुलेशन में आता है, जिससे पेशेंट की डेथ हो सकती है, क्योंकि तेजी से ब्लड के साथ साथ पॉइजन भी हार्ट में सर्कुलेट हो जाता है, जिससे पेशेंट की डेथ पॉसिबल है। तो यहाँ पर देखिए क्या नहीं करना है, डोंट, और क्या करना है, डू. पेशेंट को किसी तांत्रिक बाबा को नहीं दिखाना है। दूसरा, घाव को सक नहीं करना है, मतलब कि जिस जगह काटा है उसको सक नहीं करना है। तीसरा, सांप ने जिस जगह काटा है उसको कट नहीं करना है और टाइट बंद नहीं बांधना है, या घाव को चलाना नहीं है या किसी टाइप की औषधि नहीं लगानी है। सिंपली जिस जगह काटा है उस जगह को हिलाना नहीं है, उसको साफ पानी से धोना है। इसके बाद तुरंत पेशेंट को हॉस्पिटल में एडमिट करना है। यहाँ पर ये देखिए पेशेंट की हॉस्पिटल की ये स्लिप है। यहाँ पर देखिए लिखा है न्यूरोपैरालिटिक स्नेक बाइट। यहाँ पर ऐसे सांप ने पेशेंट को काटा है जिसका जहर न्यूरोटॉक्सिक है। जैसे ही पेशेंट को हम हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं, यहाँ पर उसकी CBC report, RFT report, LFT report, uric acid क्या है, उसका यूरिन चेकअप होता है, एसजीओटी, एसजीपीटी सभी देखिए चेकआउट होता है। और यहाँ पर देखिए पेशेंट को क्या-क्या ट्रीटमेंट दिया है। यहाँ पर injection ASB, injection neostigmine, injection Augmentin, injection Panto forty M G, injection एमसेट। तो जो भी पेशेंट की सिचुएशन होती है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इंजेक्शन दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर मेनली एएसबी इंजेक्शन दिया जाता है।
एएसबी मतलब एंटी स्नेक वेनम। तो एएसबी इसको 2 से 8 डिग्री टेम्परेचर पर रखा जाता है। तो एएसबी का 50 एम एल 500 से लेकर 1000 एम एल एन एस में डाइल्यूट करके पेशेंट को आईवी दिया जाता है। तो एएसबी पॉइजन को न्यूट्रलाइज कर देता है और पॉइजन के इफेक्ट को कम कर देता है। Okay, thank you.